नमस्कार दोस्तों, अब हम लोग जो है Physics का पेपर डिसाइड, Physics का पेपर रिव्यू करने जा रहे हैं। डिप्लोमा लेवल का फर्स्ट शिफ्ट में रीवा पैरामेडिकल स्टाफ का इस प्रकार से आया था पेपर। पहला प्रश्न है, when a bus suddenly stops we are throwing forward, this can be explained using Newton first law of motion. जब बस, कोई बस अचानक रुकती है तब हम आगे की ओर धक्का लगता है। यह घटना किस की ओर इशारा कर रही है? तो वो कर रही है न्यूटन के गति के प्रथम नियम के अनुसार। A gun of mass 80 kg fires a shell of mass 0.02 kg. If the muzzle speed of the shell is 100 meter per second, the recoil speed of the gun is close to तो 2.5 सेंटीमीटर पर सेकंड। 80 किलोग्राम द्रव्यमान की एक बंदूक दशमलव जीरो दो किलोग्राम द्रव्यमान का गोला दागती है। यदि गोले की गति 100 मीटर प्रति सेकंड है तो बंदूक के पीछे हटने की गति क्या होगी? तो वो होगी 2.5 सेंटीमीटर प्रति second. A force of 5 newton acting on 2 kg object displaces it through 4 metre. The change in the kinetic energy of the object is. 2 kilogram की वस्तु पर लगने वाला 5 न्यूटन का बल वस्तु को 4 मीटर विस्थापित कर देता है। वस्तु की गतिज ऊर्जा में परिवर्तन की गणना करें तो वो होती है 20 जूल। स्प्रिंग नियतांक 10 न्यूटन पर मीटर के एक आदर्श स्प्रिंग को 5 सेंटीमीटर संकुचित किया जाता है। स्प्रिंग में संग्रहित स्थितिज ऊर्जा का मान ज्ञात कीजिए तो वो मान निकल के आ रहा है दशमलव जीरो एक दो पाँच जूल। द्रव्यमान एम का एक कण म्यू मीटर पर सेकंड की चाल से ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर प्रक्षेपित किया जाता है। यह एच मीटर की ऊंचाई तक पहुंचता है। जब यह एच बटे तीन मीटर की ऊंचाई पर होता है तो कण की स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा के अनुपात की गणना कीजिए तो एक बटा दो उत्तर इसका निकल के आएगा। The escape speed of an object through from surface of a planet of mass m and radius r is.
द्रव्यमान एम और त्रिज्या आर के किसी ग्रह की सतह से फेंकी गई वस्तु के लिए पलायन वेग क्या होगा? तो पलायन वेग का सीधा फार्मूला है under root G two G M upon R. The linear speed of satellite of earth in a circular orbit at an attitude altitude of 300 kilometre is close to, तो किसके क्लोज्ड होगी? यदि मास भी दिया है यहाँ पे, earth mass of earth 5.98 into ten to the power twenty four kilogram, radius of earth दिया है, जी का वैल्यू भी यहाँ पर दिया गया है। तो जो मान निकल के आ रहा है वो अपने को निकालना। 300 किलोमीटर की ऊंचाई पर एक वृत्ताकार कक्षा में पृथ्वी की किसी उपग्रह की रेखीय चाल लगभग कितनी होंगी? तो पृथ्वी का द्रव्यमान दिया है पाँच दशमलव दो नौ आठ, पाँच दशमलव नौ आठ गुणित दस की घात चौबीस किलोग्राम, पृथ्वी की त्रिज्या दी गई है और जी की वैल्यू भी हमें दी गई है। तो ये निकल के आ रहा है seven point seven kilometre per second. The next question है, इंग्लिश मीडियम के बच्चे जो हैं इसको आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, हिंदी में मैं बता देता हूँ। किसी माध्यम में ध्वनि की चाल v उसके घनत्व d और प्रत्यास्थता ई पर निर्भर हो सकती है। विमाओं के तरीकों का उपयोग करते हुए v के लिए संबंध v बराबर के रूप में प्राप्त किया जाता है, जहां k एक स्थिरांक है। तो k जो वैल्यू निकल के आ रही है k in bracket E upon D to the power one by two. पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक आइसोलेटेड चालक गोले पर कुल आवेश इतना है छः दशमलव दो आठ माइक्रोकुलाम है। तो सृष्टि आवेश घनत्व सरफेस चार्ज डेंसिटी का मान ज्ञात करें तो ये मान निकल के आएगा दो गुणित दस की घात माइनस चार सेंटीमीटर पर सेंटीमीटर प्रति metre square. A long straight wire carries a current four ampere. The magnitude of the magnetic field at a point five centimetre from the wire is. एक लंबे सीधे तार में चार एंगस्ट्रॉम की धारा प्रवाहित होती है। तार से पाँच सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित एक बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र का परिमाण क्या होगा? वह परिमाण निकल के आ रहा है एक दशमलव छः गुणित दस की घात माइनस पाँच टेस्ला। The next question है, a small bar magnet is placed with its axis thirty degree with an external magnetic field of point zero four tesla. It experience a torque of point zero one two nanometer. The work done in moving it from its most stable position to the most unstable position is.
एक छोटा छड़ चुंबक अपनी धुरी के साथ 30 डिग्री पर दशमलव जीरो चार टेस्ला के बाहरी चुंबकीय क्षेत्र के साथ रखा जाता है। इस पर दशमलव जीरो एक दो न्यूटन इंटू मीटर का बल आघूर्ण लगता है। इसे इसकी सबसे स्थिर स्थिति से सबसे अस्थिर स्थिति में लाने के लिए किया गया कार्य क्या होगा, वो निकल के आ रहा है चार दशमलव आठ गुणित दस की घात माइनस दो joule. An object is placed in front of concave mirror at a distance of 20 centimeter. Its real image is formed at a distance of 60 centimeter. The focal length of the mirror is. एक वस्तु को अवतल दर्पण के सामने 20 सेंटीमीटर की दूरी पर रखा जाता है। इसका वास्तविक प्रतिबिंब 60 सेंटीमीटर की दूरी पर बनता है। तो दर्पण की फोकस दूरी ज्ञात कीजिए, तो 15 सेंटीमीटर इसकी फोकस दूरी निकल के आएगी। मान रखेंगे हम उस फार्मूले के अंदर। Which one of the following phenomena is based on the total internal reflection? पूर्ण आंतरिक परावर्तन जिसको कहते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी घटना पूर्ण आंतरिक परावर्तन पर आधारित है? तो गर्मी के दिनों में मृग तृष्णा, मृग तृष्णा का बनना, सी ऑप्शन है। Formation of mirage on hot summer days. The next question है हमारा, a square coil with eight centimetre side is placed in a magnetic field normal to its plane. The field increases at the rate of point zero point two tesla per second. The magnitude of the EMF induced is. आठ सेंटीमीटर भुजा वाली एक वर्गाकार कुंडली को उसके तल के अभिलंबवत चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है। क्षेत्र दशमलव दो टेस्ला की दर से बढ़ता है तो प्रेरित ईएमएफ का परिमाण क्या होगा? तो परिमाण निकल के आ रहा है एक दशमलव दो आठ गुणित दस की घात माइनस तीन volt. In which of the following a wattless, a wattless current flows when connected to an AC source? निम्नलिखित में से किस एक एसी स्रोत से जोड़े जाने पर उसमें वाटलेस धारा प्रवाहित होती है? तो इसका उत्तर है एक शुद्ध संधारित्र। Then Chemistry का पार्ट भी आपको मैं बता ही देता हूँ इसी के साथ। इलेक्ट्रिकल डिस्चार्ज, इसके पंद्रह प्रश्न पूछे गए थे। Electrical discharge through the gases could be observed at, तो low pressure and high voltage.
हम लोग केमिस्ट्री का पेपर अब डिसाइड कर रहे हैं, हम लोग रिव्यू कर रहे हैं उसके बारे में। Electric discharge through the gases could be observed at low pressure and high voltages. गैसों के माध्यम से विद्युत विसर्जन कहाँ पर देखा जा सकता है? तो निम्न दाब और उच्च वोल्टता पर। A table tennis ball weigh 2.7 gram and its average speed in a match was observed to be 12 meter per second. If the error in measurement of its speed was 1%, the what was the uncertainty in its position? एक मैच में 2.7 ग्राम भार वाली टेबल टेनिस गेंद को अवलोक अवलोकित औसत चाल की अवलोकित औसत चाल 12 मीटर पर सेकंड पाई गई। यदि इसकी चाल मापन में एक दशम एक प्रतिशत की त्रुटि हो गई हो तो इसकी अवस्थिति की अनिश्चितता कितनी थी? तो इसका मान निकल के आ रहा है एक दशमलव छः दो आठ गुणित दस की घात माइनस इकतीस मीटर। कितना आ रहा है? आधुनिक आवर्त सारणी में हीलियम की स्थिति के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? यह वर्ग 18 वाले तत्वों के साथ तत्वों के पी ब्लॉक में स्थित है, क्योंकि इसका बाह्यतम कोश वर्ग के अन्य तत्वों की तरह पूर्णतः भरा होता है। हालाँकि इसकी बाह्यतम इलेक्ट्रॉन एस कक्षक में होता है। ये इसका उत्तर सी ऑप्शन सही है। The next question इस प्रकार से है, इंग्लिश मीडियम के लड़के इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अनुनाद के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? अनुनाद संकर की ऊर्जा किसी एक मूल रूप संरचना की ऊर्जा से अधिक होती है। डी इसका ऑप्शन सही दिया गया है। Which of the following statement is correct? इनमें से कौन सा कथन सही है? तो गैस अवस्था में ऊष्मा ऊर्जा अंतरा अणुक्रियाओं की तुलना में अधिक प्रधान होती है। ये डी ऑप्शन जो है वो सही है। Which of the following statements about hydrogen bonding is incorrect? Hydrogen आबंध के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है वो असत्य है? इसकी ऊर्जा दो से पाँच किलो जूल मोल इनवर्स के बीच होती है। Which of the following phenomena is related to surface tension of a liquid? Surface tension यानी पृष्ठ तनाव। निम्नलिखित में से कौन सी परिघटना द्रव के पृष्ठ तनाव से संबंधित है? तो कैपिलरी में द्रव का नीचे गिरना इसका एक अच्छा एग्जाम्पल है।
नेक्स्ट है दो सौ नौ, दो सौ अट्ठानवे केल्विन पर द्रवों ए बी सी डी के वाष्पदाब क्रमशः इकहत्तर, बावन, पैंसठ और अट्ठावन मिलीमीटर है, तो इनका मानक क्वथनांक किस क्रम में होगा? मानक क्वथनांक किस क्रम में होगा? तो ए का सबसे कम होगा, फिर सी का होगा, फिर डी का और फिर बी का। Which of the following processes always involves the gain of electron? निम्नलिखित में से किस क्रिया में सदैव इलेक्ट्रॉन की प्राप्तता शामिल होती है, यानी कि इलेक्ट्रॉन को गेन करता है, तो अपचयन रिडक्शन इसका उत्तर सही है। B the rate of constant of nth order reaction has units. Nवे क्रम में दर स्थिरांक का मात्रक कौन सा होगा? तो वो होगा mole one to N L N to one S in S inverse. When temperature is increased from 300 Kelvin to 310 Kelvin, the rate of reaction would increase by about. कितनी बढ़ जाएगी रेट ऑफ इंक्रीज, मतलब अभिक्रिया की दर कितनी बढ़ जाएगी यदि तापमान को 300 से 310 केल्विन कर दिया जाए तो 100% उसकी अभिक्रिया की दर में बढ़ोतरी हो जाएगी। ये एक फार्मूला दिया गया है हमको, अल्कोहल का एक फार्मूला है R C H O H, इस तरीके से एक फार्मूला होता है। तो वो is prepared by the reaction of Grignard reaction, reaction R M G X से अगर हम लोग इसकी रिएक्शन करेंगे ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से तो हमें क्या प्राप्त होता है? तो हमें प्राप्त होता है aldehyde group, R C H O group प्राप्त होगा। निम्नलिखित में से द्वितीय अल्कोहल ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक आर एम जी एक्स और इसकी अभिक्रिया से क्या बनाया जाता है? तो वो बनाया जाता है आपका aldehyde group R C H O, ये प्राप्त होना चाहिए। Which of the following statements about preparation of ethers from dehydration of alcohol is incorrect? Alcohol के निर्जलीकरण द्वारा ईथर बनाने के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है वो असत्य है? यह विधि केवल प्राथमिक द्वितीयक अल्काइल वर्ग वाले ईथरों को बनाने के लिए उपयुक्त होती है, ये बिल्कुल गलत है, ये सभी ईथरों को बनाने के लिए उपयुक्त होती हैं। एल्डिहाइड और कीटोन के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है वो असत्य है? तो तुल्य आणविक द्रव्यमान वाले ईथरों की तुलना में इनका क्वथनांक कम होता है, यह गलत है, इनका क्वथनांक कम नहीं, इसका क्वथनांक अधिक भी हो सकता है।
Which of the following method would not result in formation of carboxylic acid? Carboxylic acid जो होता है R C double O H ये फार्मूला होता है। Oxidation of tertiary alkyl benzene with chromic acid, इसका उत्तर दिया गया है। निम्नलिखित में से किस विधि से कार्बोक्सिलिक अम्ल नहीं बनाया जा सकता है? तो तृतीय एल्कली बेंजीन का, बेंजीन से आप कार्बोक्सिलिक एसिड कैसे बनाएंगे? क्रोमिक अम्ल के साथ में ऑक्सीकरण, ये गलत इसका है। बाकी के तीन जो हैं वो सही हैं। अब इसकी बायोलॉजी का पेपर आ चुका है। बायोलॉजी का पेपर भी हम लोग डिसाइड कर लेते हैं और हम लोग रिव्यू कर लेते हैं। Some member of kingdom have cell walls but other do not have. तो प्रोटिस्टा जो है वो सेल वॉल रखता है, मोनेरा, फंजाई और प्लांटी नहीं है। जगत के कुछ सदस्यों में कोशिका भित्ति पाई जाती है लेकिन अन्य में नहीं पाई जाती। सेल वॉल जो है वो पाई जाती है, प्लांट में भी नहीं पाई जाती, कवक में नहीं पाई जाती, मोनेरा में भी नहीं पाई जाती, तो प्रोटिस्टा में पाई जाती है। जगत के कुछ सदस्य प्रोटिस्टा जगत के कुछ सदस्यों में कोशिका भित्ति पाई जाती है लेकिन अन्य में नहीं। ये थोड़ा सा आप इस प्रश्न के बारे में विचार कीजिएगा, मुझे इसके बारे में डाउट लग रहा है। What is the unique feature of Basidiomycetes? They have plasmogamy without gametes. D इसका ऑप्शन दिया गया है, उत्तर दिया गया है। बेसिडोमाइसिटीज की अद्वितीय विशेषता क्या होती है? तो इसमें युग्मकों के बिना पोलो पोलेगेमी होती हैं। Another word of lateral root is secondary root. पार्श्व मूलों के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला दूसरा शब्द निम्नलिखित में से कौन सा है? तो यह है द्वितीयक मूल या lateral root. In a frog fat bodies are located, कहाँ पे फैट बॉडीज पाई जाती है? At the top of the kidney. मेंढक की फैट बॉडीज यानी कि वसाकाय कहाँ स्थित होती हैं? तो होती है वृक्क के शीर्ष पर। In a cockroach tegmina are, तो टेगमिना कहाँ पाया जाता है? The dark and lithly leathery fore wings. Cockroach में टेगमिन कहाँ होते हैं? तो वो होते हैं काले और चमड़े जैसे अग्रभाग होते हैं ये। Which of the following is a symport? Port C इसका उत्तर दिया गया है। Inside of a cell. Which of the following is a symport? निम्नलिखित में से कौन सा सहगम या सिम्पोर्ट है? तो इसका उत्तर दिया है पॉट सी। सोडियम और पोटेशियम इन अंदर जा रहे हैं।
Plant growth is called indeterminate because they can continue to grow throughout their life in nature. पादपों की वृद्धि को अनिश्चित कहा जाता है क्योंकि वे प्रकृति में जीवन भर बढ़ते रहते हैं। इसका उत्तर है A. In a human the appendix is blind sac at the junction of ileum और सीकम। यहाँ इसके जंक्शन पे अपना अपेंडिक्स पाया जाता है। मनुष्यों में अपेंडिक्स के संधि स्थल पर पाई जाने वाली एक अंध थैली होती है, तो वो होती है इलियम और सीकम के जंक्शन पे पाई जाती हैं। इसमें से असत्य कथन को हमें चुनना है। There are two types of actin protein. इनमें किसमें से कौन सा एक कथन जो है वो असत्य है? कंकाल की मांसपेशियों में पतले तंतु केवल एक्टिन से बने होते हैं, बिल्कुल सही है। एक्टिन प्रोटीन दो प्रकार की होती है, गलत है। एक्टिन एक ही प्रकार की प्रोटीन होती है। जी एक्टिन के बहुलीकरण से एफ एक्टिन बनता है, ये बिल्कुल सही है। प्रत्येक एक्टिन तंतु में एफ एक्टिन के दो पेचदार मुड़े हुए तंतु होते हैं, ये भी सही है। Human being can be termed as heterogametes. मनुष्यों को क्या कहा जाता है? तो हेटेरोगैमेट्स कहा जाता है। होमोगैमेट भी नहीं, आइसोगैमेट भी नहीं किया जाता है, जूगैमेट भी नहीं है। The chromosomal theory of inheritance unites the field of cytology and genetics. वंशानुक्रम का गुणसूत्र सिद्धांत कोशिका विभाजन और अनुवांशिकी के क्षेत्रों को आपस में जोड़ता है। साइटोलॉजी यानी कि कोशिका विज्ञान और अनुवांशिकी को आपस में जोड़ता है। In the famous case of dark and light moth in England, the factor responsible for natural selection was predatory organisms. England में गहरे और हल्के रंग के पतंगों के प्रसिद्ध मामले में प्राकृतिक चयन के लिए जिम्मेदार कारक क्या था? तो वो वो था शिकारी जीव। What might happen after a cell loses contact inhibition? तो it may become neoplastic, it may become quiescent, ये भी सही, ये भी गलत है। It may become metastatic, ये भी गलत है। It may activate oncogenes, ये भी गलत है। किसी कोशिका द्वारा संपर्क अवरोध अवरोधन खो देने के बाद क्या होता है? तो वह नियोप्लास्टिक रूप में ले सकती है। What is the metabolic pathway that is utilized in fermented beverages? तो एनारोबिक रेस्पिरेशन। कणी किण्वित पेय पदार्थों में उपयोग किया जाने वाला उपापचय मार्ग क्या होता है? तो वो होता है अवायवीय श्वसन। What will happen if a scrubber is placed in the chimney of a coal burning power plant? यदि कोयला जलाने वाले विद्युत संयंत्र की चिमनी में स्क्रबर रखा जाए तो क्या होता है? तो वह यह उपयोग किए गए विलयनों के आधार पर उत्सर्जन में पानी के घुलनशील या अम्लीय गैसों की मात्रा को कम करेगा।